Hello students, Welcome to my YouTube channel बुनियाद उर्दू Students, आज हम J.K. बोड क्लास 11 उर्दू की किताब से सबग आखिरी कदम का खुलासा पढ़ेंगे बच्चों आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप प्लीज इस वीडियो को आखिर तक देखें तो चलिए स्टार्ट करते हैं डॉक्टर जाकिर हुसेन का मजमून आखिरी कदम एक नेक और सखी आदमी की कहानी है पच्चों सखी का मतलब है दरिया दिल यानी बड़े दिल वाला उस नेक आदमी के पास बड़ी धन दौलत थी मगर उसका मानना था कि ये दौलत अल्लाह की अमानत है सो उसके नेक बंदों पर ही सर्फ की जाए यानी खर्च की जाए वो नेक आदमी हमेशा गरीबों, नादारों, मोहताजों, यतीमों की मदद करता था पच्चों नादार का मतलब है मुफलिस यानी फकीर उसके पैसे से नजाने कितने ही यतीम खाने चलते थे कितने ही समाजी, तालीमी इदारे मदद पाते थे कितनी ही बेवा औरतें मदद हासिल करती थी मगर ये सब काम वो छुप कर करता था किसी को पता भी नहीं लगता था लोग उसे मक्खी चूस कहते थे उसकी नेकी का हाल सिर्फ वही लोग जानते थे जिनकी ये मदद कर चुका था वो एश और मस्ती की जिन्दगी से दूर सादा जिन्दगी बसर करता था उसके दोस्त और एहबाब उस आदमी का मजाक उड़ाते और उसे कंजूस कहते थे बचो एहबाब का मत्ब है रफीक उसने एक हिसाब की किताब रखी थी जिसमें वो सारे खर्चे का हिसाब लिखता था उस किताब के जिल्द पर सुनहरे हुरूफ में हिसाब अमानत लिखा हुआ था उस किताब में खर्चा और हिसाब के इलावा कुछ दिल्चस्प बातें दर्ज थी किसी यतीम की मदद की और वो डॉक्टर बन गया एक तालीमी इदारे की मदद की अब उसकी कई शाखे हैं तब भी लोग उसको कंजूस कहते थे उसका दिल बहुत दुखी हो जाता था और फिर हिसाब अमानत खोल कर दिल को तसली देता था नेक आदमी का इरादा था कि वो अपनी किताब हिसाब अमानत लोगों के लिए छोड़ जाएगा ताकि उसके जाने के बाद उनको उसकी नेकियों का इल्म हो जो हर वक्त उसे कंजूस कहते थे आखिरकार एक दिन सक्त बीमार हुआ उसकी तबियत मुसलसल बिगड़ने लगी यानि लगतार बिगड़ने लगी नेक आदमी को एहसास हो गया कि अब उसके जाने का वक्त आप पहुँचा है ये वक्त उसके लिए फैसले की घड़ी थी वो अपने आमाल जाया नहीं करना चाहता था यानि जो उसने अपने जिन्दगी में नेक काम किये थे आखिरी वक्त में उसे खयाल आया कि किसी और को शर्मींदा करके उसे क्या मिलेगा बलकि उसकी जिन्दगी भर की नेकी उसके इस अमल से जाया हो जाएगी हिसाब अमानत को खोला आँखों से आँसु निकले हिसाब अमानत को अंगीठी में फैंक दिया पचों अंगीठी आप जानते हैं सर्दियों में हम अंगीठी में आग जलाते हैं किताब जलने लगी मुजजिन ने अजान दी मुजजिन कहते हैं अजान देने वाले को और नेक आदमी ने हमेशा के लिए आँखें बंद की उसके आखिरी कदम बिलकुल भी नहीं डगमगाए और ये नेक आदमी अपने साथ अपनी तमाम नेकियों को ले गया तो बच्चो आज हमने सबग आखिरी कदम का खुलासा किया बच्चो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें